Good morning and welcome to the Tar Education friends. Tar Education के Daily Current Affairs क्लास में मैं प्रकाश कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। आज है 5 अगस्त 2021। देखेंगे अब तक के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स जो आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होंगे। साथ में देखेंगे ज़्यादा से ज़्यादा एक्स्ट्रा फैक्ट्स जो आपको औरों से आगे रखेगा। इस क्लास का PDF आप tar education के वेबसाइट तथा इन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से डाउनलोड कर सकते हैं। सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहां से ज्वाइन कर लें और tar education के वेबसाइट को रेगुलर विजिट करें, वहां बहुत कुछ आपको अन्य चीज़ भी मिलेंगे। प्रश्न Hindi English दोनों में है। आपसे आग्रह है कि क्लास अंत तक अटेंड करें, तभी आपको इस क्लास का महत्व पता चलेगा। और यदि क्लास परीक्षा उपयोगी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देंगे, अन्य दोस्तों के साथ शेयर करके tar education का सहयोग करें। और चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब बटन दबा दें, और पहले से सब्सक्राइब कर लिए हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज का क्लास। पहला प्रश्न है, recently who has become the world's youngest mountaineer to summit the world's second highest peak K two. हाल ही में कौन दुनिया का दूसरी सबसे ऊंची चोटी के टू के शिखर पर चढ़ने वाला दुनिया के सबसे कम उम्र का पर्वतारोही बन गया है? तो इसका सही जवाब है सेहरोज काशिफ। ये 19 वर्षीय सेहरोज काशिफ पाकिस्तान के लाहौर के रहने वाले हैं, वहां से ये पर्वतारोही हैं। सबसे कम उम्र में ये रिकॉर्ड इन्होंने हासिल किया है। आइए देखते हैं ये सब दुनिया की ये जो उसी का ये चढ़ाई उन्होंने किया है। तो दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची चोटी के टू आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर अर्थात अट्ठाईस हज़ार दो सौ इक्यावन फीट ऊंचा है। और जब ये दूसरी सबसे ऊंची चोटी है तो दुनिया की सबसे ऊंची पर्वत कौन है, चोटी कौन है? तो ये माउंट एवरेस्ट है, जिसकी ऊंचाई आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस दशमलव छः मीटर या उनतीस हज़ार बत्तीस फीट है। और इसमें जो ये पॉइंट सिक्स देख रहे हैं, ये सेंटीमीटर में हुआ, मीटर में पूरा है तो ये पॉइंट एट सिक्स जो है ये सेंटीमीटर जो इसका बढ़ोतरी जो है हाल ही में दर्ज किया गया है, तो ये भी ध्यान रखेंगे। अब इसका ऊंचाई इतना हो गया है। और ये सोहरेज सेहरेज काशिफ जो है पाकिस्तान से हैं, तो पाकिस्तान के बारे में देखते हैं। राजधानी इस्लामाबाद है, मुद्रा पाकिस्तानी रुपी है, प्रधानमंत्री इमरान खान हैं जो पूर्व क्रिकेटर हैं, और राष्ट्रपति वहाँ आरिफ अलवी हैं। तो ये एक्स्ट्रा फैक्टर है इसमें। चलिए देखते हैं बाकी ऑप्शंस के बारे में। ये लोग भी प्रश्न से संबंधित ही किसी न किसी रिकॉर्ड में शामिल हैं। आइए देखते हैं। प्रियंका मोहिते, ये माउंट अन्नपूर्णा को फतह करने वाली पहली भारतीय महिला पर्वतारोही बन गई हैं। कौन सा? माउंट अन्नपूर्णा को फतह करने वाली पहली भारतीय महिला पर्वतारोही बन गई हैं। और प्रियंका मोहिते जो है महाराष्ट्र के सतारा जिले की रहने वाली हैं। और माउंट अन्नपूर्णा की बात करें तो ये विश्व की दसवीं सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। चलिए, मिंगमा तेंजी शेरपा ये दुनिया की सबसे ऊंची चोटी जो अभी हम लोग माउंट एवरेस्ट के बारे में देखें, उस पर लगातार कंटिन्यूअसली दो बार चढ़ाई करने का विश्व रिकॉर्ड इन्होंने बनाया है। और मिंगमा तेंजी शेरपा ये नेपाल की जानी मानी पर्वतारोही हैं। और सांग इंग हंग ये कौन है? तो ये दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट जो है पर सबसे तेज चढ़ाई करने वाली विश्व की पहली महिला हाल ही में बन गई हैं। ये सभी ऑप्शन सभी करंट न्यूज में हाल फिलहाल में रहे हैं। उम्मीद करता हूँ ये सब आपको पसंद आए होंगे, एक्स्ट्रा फैक्ट और ये ऑप्शंस भी। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में भारत से पहली बार ड्रैगन फ्रूट का निर्यात कहाँ के लिए किया गया है? तो ये किया गया है बहरीन। एक्चुअली ये केवल बहरीन ही नहीं, बहरीन और देखिए यहाँ गुजरात और पश्चिम बंगाल जो अपना राज्य है, यहाँ से पहली बार ड्रैगन फ्रूट का निर्यात लंदन और बहरीन दोनों के लिए किया गया है। यही है ड्रैगन फ्रूट, आप लोग पिक्चर में देख पा रहे होंगे, काफ़ी टेस्टी लगता है ये, मैं इसको कई बार खाया हूँ। हम लोग यहाँ इसे लोकली ये होता भी है। तो चलिए और कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट देखते हैं इसमें। बहरीन के लिए गया है तो बहरीन का राजधानी मनामा है, करेंसी वहाँ मुद्रा बहरीनी दिनार है। और लंदन को भी गया है तो इसके बारे में भी देखते हैं। यूनाइटेड किंगडम का राजधानी है लंदन, मुद्रा पाउंड स्टर्लिंग है और प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन है। चलिए अब बाकी ऑप्शन देखते हैं। दुबई ये क्यों न्यूज में रहा है, ऐसे ही ये भी कुछ के लिए न्यूज में आया था। देखिए कश्मीर का एक विशेष मिश्री है जिसको चेरी बोलते हैं, विशेष मिश्री का किस्म चेरी का पहला कमर्शियल एक्सपोर्ट जो है अर्थात वाणिज्यिक निर्यात जो है दुबई के लिए ही किया गया था, इसलिए न्यूज में है। और लंदन ये बिहार के भागलपुर से एक आम है, उसका नाम है जर्दालू आम, वो जीआई सर्टिफाइड है, अर्थात ज्योग्राफिकल इंडिकेशन आधारित सर्टिफाइड है, ये जीआई सर्टिफाइड आम है जर्दालू आम। उसका निर्यात ये पहली बार लंदन के लिए किया गया है। कहाँ से? तो बिहार के भागलपुर से जर्दालू आम। दुबई क्यों न्यूज में है? तो ये जीआई सर्टिफाइड जलगांव केला, ये केला है, ये महाराष्ट्र में होता है ये वैसे, तो इसका भी पहला जो है निर्यात, सबसे पहली बार निर्यात दुबई के लिए हाल ही में किया गया है। तो ये सब न्यूज में रहे हैं, इसी प्रश्न से आधारित था, तो मैंने इसको सर्च करके, सर्च क्या करना है, कभी ना कभी इसको हम लोग Daily Current Affairs क्लास में पढ़े हैं और वहाँ से मैं अपने डाटा में स्टोर रखता हूँ सभी करंट अफेयर्स, वहाँ से काफ़ी टाइम देकर सर्च करके आप लोग के लिए इसी आधार पर ये सब फिट करना पड़ता है। तो समझ सकते हैं इसमें कितनी टाइम देनी पड़ती होगी आप लोग के लिए। चलिए तो अगला प्रश्न देखते हैं।
हाल ही में कौन सा राज्य सी सी टी एन एस प्रणाली में पहला स्थान प्राप्त किया है? तो ये किया है हरियाणा। क्या है ये सी सी टी एन एस? देखिए फुल फॉर्म पहले, crime and criminal tracking network system, ये सी सी टी एन एस का फुल फॉर्म है। ये ई गवर्नेंस के माध्यम से प्रभावी पुलिसिंग, पुलिस, पुलिसिंग के लिए एक व्यापक और एकीकृत प्रणाली है। और C C T N S national crime records bureau के अंतर्गत काम करता है, ये भी ध्यान रखेंगे। और इसमें पहला स्थान प्राप्त किया है हरियाणा। तो हरियाणा के बारे में देख लेते हैं। राजधानी चंडीगढ़ है, मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर हैं और राज्यपाल वहाँ बंदारू दत्तात्रेय हैं। चलिए बाकी ऑप्शन देखते हैं। मध्य प्रदेश क्यों न्यूज में रहा है? तो हाल ही में एक रैंकिंग जारी किया गया था एनीमिया मुक्त भारत इंडेक्स, इसमें मध्य प्रदेश पहला स्थान प्राप्त किया है। और एनीमिया रोग शरीर में रक्त की कमी होती है, ये साइंस से रिलेटेड फैक्ट हो गया, ध्यान रखेंगे। चलिए उत्तर प्रदेश, ये हाल ही में एक जारी हुआ था इंडिया स्मार्ट सिटीज अवार्ड 2020, इसमें उत्तर प्रदेश सर्वश्रेष्ठ स्मार्ट राज्य का पुरस्कार जीता है। और इसी सूची में मध्य प्रदेश दूसरे स्थान पर और तमिलनाडु तीसरे स्थान पर है। तो ये तो सर्वश्रेष्ठ स्मार्ट राज्य की सूची में पहले स्थान पर आया है उत्तर प्रदेश। यदि केंद्र शासित राज्यों की बात करें तो उसमें चंडीगढ़ इस पर पहले स्थान पर है। तो ये सब फैक्ट्स याद रखेंगे। गुजरात, ये वित्त वर्ष 2020-21 में सबसे ज़्यादा एफडीआई अर्थात फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, जिसको Hindi में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश कहेंगे, तो सबसे ज़्यादा एफडीआई पाने वाला भारत का पहला राज्य गुजरात बन गया है। यहाँ 2020-21 में तीस दशमलव दो तीन बिलियन डॉलर का एफडीआई प्राप्त किया गया है, जो भारत के कुल एफडीआई का 37% है। तो उम्मीद करता हूँ ये सभी डाटा आपको सभी करंट से रिलेटेड हैं, पसंद आई होंगी, परीक्षा उपयोगी है सभी। हाल ही में Q S best student cities ranking में किस शहर को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? ये हुआ है लंदन को। और इसमें भारत की तरफ से बात करें तो 29 स्थान का नुकसान के साथ अब मुंबई एक सौ छठे स्थान पे आ गया है तथा बेंगलुरु 21 स्थान के नुकसान के साथ एक सौ दसवें स्थान पर है। पहले ये दोनों जो शहर हैं टॉप 100 के अंदर में थे, लेकिन इस बार इतने नुकसान के साथ टॉप 100 से बाहर हो गए हैं। और ये किस आधार पर ये रैंकिंग जारी किया जाता है? QS best student cities ranking, ये टॉपिक से ही आप लोग को अनुमान लग गया होगा। संस्थान का अकादमिक प्रदर्शन, विषय, विषय प्रदर्शन, नियोक्ता प्रतिष्ठा अर्थात एम्प्लॉयर जिसे कहते हैं, जैसे कि स्टूडेंट वहाँ अगर पढ़ाई कर रहा है कहीं जाके, कहीं किसी शहर में पढ़ाई करने के बाद उसको जॉब मिलने की क्या आ, उसका लेखा जोखा है, क्या उम्मीद है, ये सब। और अनुसंधान क्षमता तथा पाठ्येतर गतिविधियां के आधार पर यह रैंकिंग जारी किया जाता है। अर्थात कुल मिलाकर शॉर्ट में समझें तो किसी शहर में अगर बच्चे जाते हैं पढ़ने के लिए विदेश में या और कहीं भी, तो वहाँ पे उनकी पढ़ाई के लिए के लिए अनुकूल वातावरण और पढ़ाई करने के बाद उनकी प्लेसमेंट का, ये सभी के आधार पर ये रैंकिंग जारी किया जाता है। तो पहला स्थान हासिल किया है लंदन और भारत से मुंबई एक सौ छठे, बेंगलुरु एक सौ दसवें स्थान पर हैं। आइए बाकी ऑप्शन देखते हैं, ये सभी भी किसी किसी रैंकिंग से संबंधित हैं। जापान, जापान जो है सबसे तेज इंटरनेट स्पीड का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है ये जापान के द्वारा। आइए इसके बारे में कुछ लिखित रूप में हम लोग पढ़ते हैं, अच्छा फैक्ट है वो आपके लिए उपयोगी है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। सबसे तेज इंटरनेट स्पीड का वर्ल्ड रिकॉर्ड जापान ने बनाया है। ये जो है इस बार 319 टेराबाइट, टीबी जिसको कहते हैं हम लोग, टेराबाइट्स प्रति सेकेंड स्पीड के साथ विश्व की सबसे तेज इंटरनेट स्पीड का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है ये। आइए देखते हैं टीबी और ये सब जो स्टोरेज का खाका है उसको देखते हैं हम लोग। 8 बिट्स में एक बाइट होता है, 1024 बाइट्स में एक किलो बाइट होता है, 1024 किलो बाइट में एक मेगाबाइट होता है और 1024 मेगाबाइट में एक गीगाबाइट होता है, जीबी जिसको हम लोग बोलते हैं, और 1024 जीबी बाइनरी में एक टेराबाइट होता है। और यहाँ पे बाइनरी और डेसिमल दो रूप में इसको जांचा जाता है, तो 1024 जीबी बाइनरी में एक टीबी हो जाता है और 1000 जीबी डेसिमल में एक टेराबाइट हो जाता है। तो उम्मीद करता हूँ ये डाटा आप लोग के लिए काफ़ी उपयोगी रहेगा। इसको स्क्रीनशॉट ले लें, अन्यथा PDF जब डाउनलोड करेंगे तो वहाँ से भी आपको मिल ही जाएगा। चलिए अगला है अस्गाबाद। अस्गाबाद ये world most expensive city report के अनुसार विश्व का सबसे महंगा शहर बन गया है कामगारों के लिए अस्गाबाद। अस्गाबाद ये तुर्कमेनिस्तान का राजधानी है और इस सूची में मुंबई अठहत्तरवें और दिल्ली एक सौ सत्रहवें और कोलकाता एक सौ इक्यासीवें स्थान पर है। कौन सी सूची है ये? तो world most expensive city report, Ashgabat पहले स्थान पर है, तुर्कमेनिस्तान की राजधानी है। चलिए ऑकलैंड, ये भी हाल ही में एक रैंकिंग जारी हुआ था वर्ल्ड इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स, अर्थात रहने योग्य जो शहर है उसका सूची जारी किया गया था। तो इसमें दुनिया का सबसे अच्छा रहने योग्य शहर कौन बन गया है? तो ये ऑकलैंड बन गया है। ऑकलैंड न्यूजीलैंड के सुंदर और बड़े शहरों में से एक है, ये भी ध्यान रखेंगे। तो चलिए उम्मीद करता हूँ ये पसंद आए होंगे आपको प्रश्न। अगला है, हाल ही में जी ट्वेंटी के संस्कृति मंत्रियों की पहली बैठक कहाँ संपन्न हुई है? तो ये हुई है रोम। रोम कहाँ है? इटली की राजधानी है। देखिए जी ट्वेंटी के संस्कृति मंत्रियों की पहली बैठक इटली की राजधानी रोम में आयोजित की गई है। तो वेन्यू से संबंधित ये प्रश्न है, पूछा जाता है, ध्यान रखेंगे। इटली के बारे में देख लेते हैं, राजधानी वही रोम है, मुद्रा इटालियन लीरा है, प्रधानमंत्री मारियो द्रागी हैं। चलिए बाकी ऑप्शन देखिए, लंदन क्यों न्यूज में है? तो वैश्विक शिक्षा शिखर सम्मेलन हाल ही में आयोजन कहाँ किया गया था? तो यूनाइटेड किंगडम के लंदन में वैश्विक शिक्षा शिखर सम्मेलन यहाँ पे हुआ है। और चलिए ब्रिस्बेन, ये समर ओलंपिक 2032 का आयोजन कहाँ किया जाना है? तो ये ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन में किया जाएगा। अगला है इटली, ये जी ट्वेंटी पर्यावरण मंत्री स्तरीय बैठक का आयोजन कहाँ किया गया था? तो ये इटली में ही किया गया है।
चलिए, और इसमें भारत की तरफ से अभी वर्तमान में जो हम लोग के पर्यावरण मंत्री हैं श्री भूपेंद्र यादव और केंद्रीय पर्यावरण राज्य मंत्री अश्विनी कुमार चौबे, इन्होंने दोनों ने आभासी तरीके से इसमें भाग लिया था। तो चलिए अगला देखते हैं। हाल ही में हर हित स्टोर योजना किस राज्य सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है? ये किया गया है हरियाणा सरकार के द्वारा। क्या होगा इसमें? तो राज्य के युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने के उद्देश्य से यह योजना हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने पंचकूला में शुरू किया है। हरियाणा का राजधानी चंडीगढ़ है, मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर हैं और राज्यपाल बंदारू दत्तात्रेय हैं। बाकी ऑप्शन देखिए, राजस्थान ये हाल ही में व्यापारियों के लिए एक अभियान शुरू किया है। क्या नाम है उस अभियान का? तो निर्यातक बनो, निर्यातक बनो अभियान राजस्थान सरकार ने शुरू किया है। मिशन यूथ ये क्या है? तो जम्मू कश्मीर के युवाओं के शैक्षिक और कौशल विकास के लिए एक पहल का शुरुआत किया गया है जम्मू कश्मीर प्रशासन के द्वारा। क्या नाम है इसका? मिशन यूथ। इसमें क्या होगा? तो पचास हजार से अधिक युवाओं को स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम और कौशल विकास के लिए सहयोग प्रदान किया जाएगा, छात्रवृत्ति दिया जाएगा, स्कॉलरशिप जिसे कहते हैं। चलिए, और हरियाणा दो बार हो गया, सॉरी इसके लिए, फिर भी इसके लिए फैक्ट है, मैं बताता हूँ। हाल ही में वन ब्लॉक वन प्रोडक्ट ये योजना हरियाणा सरकार ने लॉन्च किया है। कौन सा? वन ब्लॉक वन प्रोडक्ट ये हरियाणा सरकार ने लॉन्च किया है। इसमें क्या होगा? तो ग्रामीण क्षेत्रों में लघु उद्योग को बढ़ावा दिया जाएगा। चलिए, हरियाणा के बारे में से हम लोग देख चुके हैं। चलिए, आज हम लोग दोस्तों छः क्वेश्चन को ही MCQs फॉर्म में देखेंगे। बाकी अभी बहुत सारे प्रश्न हैं, वेरी इंपॉर्टेंट हैं, आप बने रहें क्योंकि थोड़ा मुझे आज एक जगह अर्जेंट काम से जाना है। तो अब कुछ क्वेश्चन हम लोग एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ ही वन लाइनर फॉर्म में फटाफट देख लेते हैं। चलिए अगला है, हाल ही में किसे सी आर राव शताब्दी स्वर्ण पदक से सम्मानित किया गया है? ये किया गया है सी रंगराजन और जगदीश भगवती को। सी रंगराजन आरबीआई के पूर्व गवर्नर हैं और जगदीश भगवती कोलंबिया यूनिवर्सिटी में अर्थशास्त्र के प्रोफेसर हैं। इन दोनों को ये सी आर राव शताब्दी स्वर्ण पदक से सम्मानित किया गया है। सी आर राव शताब्दी स्वर्ण पदक ये किस आधार पर दिया जाता है? तो मात्रात्मक, सॉरी, मात्रात्मक अर्थशास्त्र और आधिकारिक आंकड़ों के सैद्धांतिक और व्यवहारिक पहलुओं के क्षेत्र में आजीवन योगदान के लिए भारतीय या भारतीय मूल के विद्वान को दो साल में एक बार यह पदक प्रदान किया जाता है। तो क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है ये आप लोग के लिए। आइए अगला है, हाल ही में आरबीआई ने किस बैंक को एजेंसी बैंक के रूप में कार्य करने की अनुमति दे दिया है? तो इंडस इंड बैंक को। इंडस इंड बैंक को एजेंसी बैंक के रूप में कार्य करने की स्वीकृति मिलने के बाद साधारण बैंकिंग सेवा के अलावा सरकारी सेवाओं संबंधित अन्य ट्रांजैक्शन भी अब कर पाएगा। इंडस इंड बैंक का स्थापना 1994 में, इसका मुख्यालय पुणे में है। अगला है, हाल ही में ईरान के नए राष्ट्रपति के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? तो इब्राहिम रईसी। ये घोषणा बहुत पहले ही हो चुकी थी इसका, लेकिन अभी इन्होंने शपथ ले लिया है तो फिर से न्यूज में आया है, तो फिर से रिकॉल इसको आप लोग के लिए कर दिया गया।
ईरान के नए राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी। ईरान का राजधानी तेहरान है, मुद्रा ईरानियन रियाल है। अगला प्रश्न देखिए, हाल ही में महाराष्ट्र के नए लोकायुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? बी वी एम कनाडे। यह प्रश्न सभी लोग के लिए महत्वपूर्ण नहीं हो सकता है मेरे ख्याल से, लेकिन राज्य स्तरीय एग्जाम्स जो महाराष्ट्र के होंगे उसमें ये महत्वपूर्ण बिल्कुल है। अन्य लोगों के लिए ये सब फैक्ट्स जरूरी है। देखिए, V M Kanade Mumbai high court के पूर्व न्यायाधीश हैं और लोकायुक्त एक्चुअली में यही लोग बनते हैं। जैसे हम लोग के यहाँ मानव वो क्या पोस्ट होता है एक ठो, अच्छा इसको छोड़िए, फिर चर्चा करेंगे कभी। महाराष्ट्र का राजधानी मुंबई है और मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे हैं और गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी हैं। अगला प्रश्न देखिए, हाल ही में जारी पुस्तक माई ओन मझगांव किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये कैप्टन रमेश बाबू के द्वारा। कैप्टन रमेश बाबू इस पुस्तक में मझगांव द्वीप, द्वीप का ये अक्षर ये गलत है क्योंकि सही टाइप करके मैं यहाँ लाता हूँ, पेस्ट करने पर एम एस वर्ड में ये पता नहीं क्यों चेंज हो जाता है। चलिए, तो मझगांव द्वीप के इतिहास और कहानी को दर्शाया है इन्होंने, जो मुंबई के रूप में एक इकाई में विलय हो गया था। कैप्टन रमेश बाबू भारतीय नौसेना के सेवानिवृत्त कैप्टन हैं। चलिए अगला प्रश्न देखिए, हाल ही में जारी पुस्तक leopard diaries the rosette in India किनके द्वारा लिखा गया है? ये जारी किया जाएगा अभी, संजय गुब्बी के द्वारा ये पुस्तक लिखा गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट मुझे ये नहीं लग रहा है, फिर भी एक, जब करंट अफेयर्स में आ गया है तो इसको रख देना, मैं एक मिनट में कुछ बर्बाद नहीं होगा आपका या मेरा। तो हो सकता है एग्जामिनर का मूड चेंज हो जाए, कुछ भी पूछ सकता है, आजकल वैसे हो भी रहे हैं। तो चलिए, तो संजय गुब्बी द्वारा लिखित इस पुस्तक में तेंदुए के संरक्षण, तेंदुए मानव संघर्ष को दूर करने और पारिस्थितिकी तंत्र में तेंदुए के योगदान इत्यादि के बारे में बताया गया है। चलिए अगला देखते हैं, हाल ही में जाने माने क्रिकेटर पारस खड़का ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने का घोषणा किया है। वह किस देश के खिलाड़ी हैं, क्रिकेटर हैं? तो ये नेपाल के हैं। नेपाल का राजधानी काठमांडू है, मुद्रा नेपाली रुपी है। प्रधानमंत्री शेर बहादुर देउबा हैं जो हाल ही में शपथ लिए हैं और राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी हैं। चलिए, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्रिकेट का आयोजन कौन कराता है? आईसीसी अर्थात इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। हेडक्वार्टर इसका मुख्यालय है दुबई, यूनाइटेड अरब अमीरात में और स्थापना इसका 15 जून 1909 को हुआ है और इसके चेयरमैन ग्रेग बार्कले हैं और सीईओ पोस्ट इसका अभी खाली चल रहा है। मनु साहनी थे यहाँ पे, लेकिन उन्होंने कुछ डिपार्टमेंटल इंक्वायरी इनके ऊपर चलने लगा जिसके कारण इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। आइए अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे नौरू के का अगला उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है? नियुक्त करने का मंजूरी दिया है। वैसे वैसे ये अभी ऑस्ट्रेलिया में उच्चायुक्त हैं, अब बन जाएंगे नौरू के अगले उच्चायुक्त। कौन है? तो मनप्रीत वोहरा। नौरू का राजधानी येरेवन है, यारेन है और मुद्रा ऑस्ट्रेलियन डॉलर है। देखिए उच्चायुक्त है और एक बार कहीं कहीं हम लोग देखते होंगे राजदूत। कल भी मैंने इसको चर्चा किया था, कुछ लोग हो सकता है आज नए जुड़े हों तो उनके लिए बता दूं मैं, उच्चायुक्त और राजदूत, जिसको इंग्लिश में उच्चायुक्त को हाई कमिश्नर और राजदूत को एम्बेसडर बोलते हैं। दोनों पोस्ट एक ही है, लेकिन फ़र्क इसमें यह है, नाम इसका अलग इसलिए है कि जिस देश पर कभी भी ब्रिटिश शासन एक बार भी रहा हो, कभी रहा हो, तो उस देश में उच्चायुक्त अर्थात हाई कमिश्नर के रूप में नियुक्त किया जाता है, और जिस देश पर कभी भी ब्रिटिश शासन नहीं रहा हो तो वहाँ पे राजदूत के रूप में नियुक्त किया जाता है। तो ये आप लोग को क्लियर हो गया होगा। चलिए अगला प्रश्न है, केंद्रीय खेल मंत्री के द्वारा पैरालंपिक गेम 2020 के लिए थीम सॉन्ग लॉन्च किया गया है। तो कौन है अभी केंद्रीय युवा एवं खेल मंत्री? अनुराग सिंह ठाकुर हैं। इस प्रश्न में कुछ फैक्टर एक्स्ट्रा फैक्ट ये आगे इसमें देखेंगे हम लोग, क्योंकि इस प्रश्न को फिट करने का मैं तरीका यही मुझे उचित लगा। बाकी एग्जाम्स इसमें इस क्वेश्चन से जानना क्या है, ये देखिए इसमें है। एक तो पहले पैरालंपिक गेम 2020 अब 2021 में हो रहा है, कोविड नाइन्टीन के कारण लेट होने के कारण। इसका भी आयोजन जापान के टोक्यो में ही किया जाएगा। कब? तो 24 अगस्त से 5 सितंबर तक, और जापान के टोक्यो में होगा, ये मैंने बताया ही। पैरालंपिक गेम 2020 का थीम सॉन्ग जो इन्होंने लॉन्च किया है, शुरू किया है, क्या नाम है, क्या कौन सा गाना है वो? तो ये है कर दे कमाल तू। ये थीम सॉन्ग है पैरालंपिक गेम 2020 का, कर दे कमाल तू। तो और इस गीत के संगीतकार जो हैं एक दिव्यांग क्रिकेट खिलाड़ी हैं संजीव सिंह, उन्होंने ही इसको कंपोज किया है। चलिए तो क्वेश्चन ऑफ द डे देखते हैं आज का। हाल ही में कौन 100% कोविड नाइन्टीन टीकाकरण पूरा करने वाला भारत का पहला शहर बन गया है? ये क्लास, ये प्रश्न मैंने कल ही आप लोग को कराया है और वेबसाइट पर tar education का तो परसों ही आ गया होगा। तो इसका प्रश्न काफ़ी इजी है, मुझे लग रहा है इसका जवाब आप लोग के लिए, और लेकिन प्रश्न वेरी इंपॉर्टेंट है ये, तो इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आज का क्लास आप लोग को परीक्षा उपयोगी लगी होंगी। यदि हाँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके tar education का सहयोग करें। आपका कोई सुझाव है, कोई क्लास में बदलाव चाहते हैं तो ये भी आप अपना कमेंट ज़रूर करें नीचे। और चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब बटन दबा दें, और, और पहले से सब्सक्राइब कर लिए हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और बेल आइकन भी साथ में दबा दें, जिससे आगे आने वाले सभी महत्वपूर्ण क्लास का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो ये रहा आज का क्लास, मिलते हैं अगले किसी इंपॉर्टेंट क्लास में। तब तक के लिए good bye, all the best.